हूं। नमस्कार, मैं हूं शैलेश दुबे, आप देख रहे हैं हमारा ये YouTube channel. Thank you so much, आप सभी के सपोर्ट से आज हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत तेजी के साथ ग्रोथ हो रही है। और आप लोगों की एक खासियत मुझे बहुत अच्छी लगती है कि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं उसके तुरंत बाद आप लोग लगातार कॉल करने लगते हैं। तो थोड़ा सा मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि कॉल थोड़ा स्लो करिएगा और वीडियो अपलोड होने के कुछ देर के बाद कॉल करिएगा। इतने ज्यादा अगर कॉल आप करेंगे तो हम कॉल को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो चलिए बैक इन the topic चलते हैं कि आखिर इस शहर में इतने ज्यादा पेड़ पौधे क्यों लगाए जा रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये धोलेरा स्मार्ट सिटी जो बन रहा है वो भारत का नहीं दुनिया का सबसे खूबसूरत शहर बन रहा है। एशिया में आज सबसे बड़ा स्मार्ट सिटी कोई है वो तो धोलेरा स्मार्ट सिटी है। इसको बनाने के लिए इंडियन गवर्नमेंट का बेसिक पर्पस है ग्लोबली कनेक्टेड बिजनेस हब बनाना, जिसमें दुनिया भर से इंपोर्ट करना और एक्सपोर्ट करना दोनों आसान होना चाहिए। तो इस चीज को लेके इंडियन गवर्नमेंट काम कर रही है। इसने ये मास्टर प्लानिंग की और इस शहर को नौ सौ बीस स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में बनाने का निर्णय लिया। लगभग कितना है अगर आप पूछे तो भाई साहब जितना आप समझ सकते हैं ना, दिल्ली दिल्ली के साइज को आप डबल कर दो, या फिर दूसरा उदाहरण मैं आपको बता रहा हूं, जितना बड़ा सिंगापुर है, सिंगापुर का जो एरिया है वो सात सौ बीस स्क्वायर किलोमीटर है, तो वो लगभग लगभग उससे डेढ़ गुना बड़ा हमारा ये धोलेरा स्मार्ट सिटी बन रहा है। तो ये भारत शहर में बन रहा है और जस्ट भारत के ही गुजरात के पास में ये शहर बनाया जा रहा है, नब्बे किलोमीटर दूर में। ये बनाने का पर्पस और इसकी सिक्योरिटी क्या है और ये प्रोजेक्ट कभी फेल होने से क्यों नहीं क्यों नहीं फेल हो सकता, इसका कारण मैं आपको बता रहा हूं। पहली बात है, एक लौता ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके लिए सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट काम कर रही है, जिसके लिए एक एक्ट बना है। आपका सवाल आना चाहिए कि सर ये प्रोजेक्ट कभी फेल होगा? ये प्रोजेक्ट फेल नहीं होने वाला। इसका सबसे बड़ा जीता जागता उदाहरण है S P B, special purpose vehicle. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ने मिलकर एक ज्वाइंट वेंचर किया है, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट जितना है पूरा का पूरा इस शहर को बनाने के लिए फंड दे रही है और स्टेट गवर्नमेंट इसके लिए जितना हो सकता है उतना लैंड दे रही है। तो दोनों की पार्टनरशिप से शहर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। आप पेड़ पौधा लगाने का कारण समझो। यहाँ जो पेड़ पौधा लगे हैं पूरे शहर में एक से पेड़ पौधे नहीं है। हर पेड़ पौधे की स्ट्रक्चर को देखते हुए, उसके बिहेवियर को देखते हुए लगाया गया है। जैसे नीम का पेड़ है वो नेचुरल को बड़ा ठंडक फीलिंग देता है, ऑक्सीजन बहुत सारा लेके आता है। नीम के अलावा और भी पेड़ हैं, हर पेड़ का अपना एक स्वभाव होता है, जिसको देखते हुए सरकार ने निर्णय लिया कि हर एक क्षेत्र की प्रॉब्लम के हिसाब से हम पेड़ पौधे लगाएंगे। जैसे उदाहरण के लिए कोई इंडस्ट्रियल क्षेत्र है, वहां पर पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो सकता है। वैसे पॉल्यूशन वाली कंपनी को यहां पर अलाउ नहीं किया गया है, बट तब भी अगर आला, आ, कोई पॉल्यूशन होता है तो उसके लिए वो कंपनी को काम दिया गया है और वहां पर उसी तरह के पेड़ पौधे लगाए गए हैं जो उस प्रॉब्लम को कंट्रोल करते हैं। तो ये पूरा का पूरा कारण है, इसलिए गवर्नमेंट इस पे काम कर रही है और सत्तर लाख पौधे लगा के यार भाई साहब कमाल कर दिया। अमेजिंग शहर है। क्या आप धोलेरा स्मार्ट सिटी अभी तक नहीं आए हैं? नहीं आए हैं तो आज ही प्लान करो अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, और इस शहर को जाके भाई साहब एक बार देख लो। मोदी जी तो कहते हैं, और आपने लास्ट टाइम अमिताभ बच्चन की वीडियो में सुना होगा कि कुछ दिन गुजारो गुजरात में। भाई साहब मैं कहता हूं कि सिर्फ एक रात गुजारो धोलेरा में। अगर धोलेरा में गुजार दोगे आपको पता चल जाएगा धोलेरा स्मार्ट सिटी है क्या।
I hope आप ये वीडियो को समझ गए होंगे कि dholera स्मार्ट सिटी में इतने सारे पेड़ पौधे क्यों लगाए गए हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। आपका कोई सवाल हो तो हमें जल्दी से जल्दी कॉल करें नीचे के नंबर पे। मिलते हैं तब तक के लिए तो जय हिंद, वंदे मातरम।